Treat social skill deficits as errors in learning. हम जब सोशल स्किल डेवलपमेंट की बात करते हैं तो हम ये बात कर रहे हैं कि सोशल स्किल डेवलपमेंट उतनी ही ज़रूरी है जितनी एकेडमिक डेवलपमेंट है। और जहाँ पर सोशल स्किल डेवलपमेंट का ताल्लुक है तो सोशल स्किल डेवलपमेंट के तहत ही बेहतर मैनेजमेंट क्लासरूम में हो सकती है। तो जब टीचर स्टूडेंट्स के साथ काम कर रहे होते हैं या उनकी असेसमेंट कर रहे होते हैं, असेसमेंट चाहे वो एकेडमिक हो चाहे वो बिहेवियरल असेसमेंट हो, तो वहाँ पर ये चीज़ सामने आ जाती है कि ऐसे कौन से तालिब इल्म हैं जो सोशल स्किल डेफिसिट का शिकार हैं। जो सोशल स्किल डेफिसिट्स हैं वो दो किस्म के होते हैं, या तो वो स्किल डेफिसिट होता है या वो परफॉर्मेंस डेफिसिट होता है। स्किल और परफॉर्मेंस डेफिसिट्स जो हैं ये इन दोनों की मौजूदगी से या इनमें से एक की भी अदम मौजूदगी से ये हो सकता है कि स्टूडेंट जो है वो इजहार ही नहीं कर पाता किसी भी किस्म की सोशल स्किल का। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि डेफिसिट कहाँ है और डेफिसिट क्यों है। वो स्टूडेंट्स और वो टीचर्स जो आपस में मुस्तकिल राब्ते में रहते हैं वहाँ ये जानना बहुत आसान हो जाता है। लेकिन वो टीचर्स जो सिर्फ जो है एकेडमिक कंटेंट पर फोकस करते हैं और बिहेवियरल डेमोन्स्ट्रेशंस जो हैं उनमें इतना उन पर इतना फोकस नहीं करते, तो वहाँ पर ये जानना और भी मुश्किल हो जाता है। तो कोशिश ये कीजिए कि जब आप अपने स्टूडेंट्स की बिहेवियरल असेसमेंट्स ले रहे हों तो वहाँ पर ऐसे स्टूडेंट्स पर ख़ास फोकस करें जो किसी सोशल स्किल डेफिसिट का शिकार हैं। और इसमें जो है इसको जानना इसलिए ज़रूरी है क्योंकि ये वो बच्चे हैं, ये वो तालिब इल्म हैं जो आगे जाकर मज़ीद फ्रस्ट्रेट होते हैं, डिप्रेस्ड होते हैं, डीमोटिवेट होते हैं और ये अमल जो है ये फिर वायलेंट एक्ट्स की शक्ल में भी सामने आ सकता है। ये सिवियरली एट रिस्क स्टूडेंट्स हैं क्योंकि जो सोशल स्किल्स हैं ये एक इनहेरेंट फिनोमिनन है। Human beings are born with the capacity to be social. और अगर ये बच्चे जो हैं ये एक नॉर्मल बिहेवियर को मैनिफेस्ट नहीं कर रहे, एक नॉर्मल रवैये के साथ क्लासरूम में बिहेव नहीं कर रहे, तो फिर कहीं पर मसला है। उस मसले को जानना और उस मसले का हल तलाश करना जो है वो बेहद ज़रूरी है। इसमें जब हम जानने की बात करते हैं, जब हम ये जानने की बात करते हैं कि स्टूडेंट्स को वो हम कैसे ये जान सकते हैं कि इस इस पर्टिकुलर तालिब इल्म में कोई सोशल स्किल डेफिसिट है, तो इसमें तो सवालात किए जा सकते हैं स्टूडेंट से, या कोई ऐसी कंडीशंस जो हैं क्रिएट की जा सकती हैं। मिसाल के तौर पर रोल प्ले करवाया जा सकता है और रोल प्ले के ज़रिए आप ये सामने आ सकता है कि जो तालिब इल्म है वो किस तरह जो है वो रोल प्ले का हिस्सा बनता है या किस तरह सिचुएशन को ड्रामेटाइज कर पाता है। अगर वो अच्छी तरह नहीं कर पा रहा, इसका मतलब है कि कहीं पर सोशल स्किल डेफिसिट मौजूद है। जो सोशल स्किल डेफिसिट है उस पर ख़ास तवज्जो देनी चाहिए। और अगर आपका करिकुलम जो है उसमें सोशल स्किल्स और एकेडमिक स्किल्स दोनों का वो इम्तिजाज होगा तो वहाँ पर ऑटोमेटिकली आप इस पर तवज्जो देंगे।
लेकिन अगर आपका करिकुलम जो है वो टोटली एकेडमिक ड्रिवन है तो फिर ये एरिया निगलेक्ट हो जाता है, और अगर जब ये एरिया निगलेक्ट हो जाता है तो फिर जाहिर है कि आप बहैसियत उस्ताद के इस डोमेन पर तवज्जो नहीं दे पाते, जिसका मतलब ये है कि स्टूडेंट्स जो हैं वो निगलेक्ट हो जाते हैं और उनके जो फ्रस्ट्रेटिंग एटीट्यूड्स हैं वो डिस्कवर ही नहीं हो पाते। और जब वो डिस्कवर नहीं हो पाते तो फिर आगे जाकर आप वायलेंट एक्ट्स को भी कंट्रोल नहीं कर पाते। तो ये जानना बहुत ज़रूरी है कि जो सोशल स्किल डेफिसिट है that is an error in learning. तो देखना ये ज़रूरी है कि क्या वक्त के साथ साथ स्टूडेंट्स जो हैं वो सोशल स्किल्स को लर्न कर पाएंगे या उनको स्पेशलाइज्ड प्रोग्राम्स की ज़रूरत है जिनके तहत वो ये लर्निंग जो है कर पाएंगे, या उनको वो इतने सवियरली डेफिसिट, इतना सवियर डेफिसिट है कि इनको जो है वो उनको स्कूल के बियॉन्ड जो है चंद प्रोग्राम्स की ज़रूरत है, जिसमें जो जो दीगर स्टेक होल्डर्स हैं वो इन्वॉल्व हो रहे हैं, जिसमें पेरेंटल सपोर्ट आ जाती है, जिसमें कम्युनिटी सपोर्ट आ जाती है। इसलिए ये बेहद ज़रूरी है कि सोशल स्किल डेफिसिट को डिस्कवर किया जाए, उस पर काम किया जाए, ऐसे प्रोग्राम्स की तश्कील दी जाए स्कूल में जिससे ये प्रॉब्लम्स जो हैं इनका हल तलाश किया जाए, और अगर प्रॉब्लम का हल आउट ऑफ स्कूल सिचुएशन में है तो उसकी भी मदद ली जाए। ये तमाम चीज़ें जो हैं वो बेहद ज़रूरी हैं। अगर हम ये देखते हैं कि social skill development is very important to manage a classroom and it is very important to have a good atmosphere in the classroom. So such students who display social skill deficit, they need to be addressed to very properly and in a very systematic manner.